पैसेंजर ट्रेने बन थी, बसे बन थी, हवाई शेवा बन थी, इस बार बहुत कुछ खुल चुका है, श्रम एक्स्पेशन ट्रेने चल रही है, अन्य स्पेशल ट्रेने भी शुरू हो गई है, तमाम साबधानियों के साथ हवाई जहाज उड़ने लगे हैं, धीरे धीरे उद्योग भी चलना शुरू हुआ है, यानि अर्थे ववस्था का एक बड़ा हिस्था अब चल पड़ा है, खुल गया है, ऐसे में हमें और ज्यादा सत्रक रहने की आवश्यत्ता है, दोगज की दूरी का नियम हो, मुँपर मास्ट लगाने की बात हो, हो सके जो वहां तक घर में रहना हो, ये सारी बातों का पालन उसमें जराभी ढिलाई नहीं बरगनी चाहिए। देश में सब के सामुहिक प्रयासों से कोरोना के खिलाफ लड़ाई बहुत मजबूती से लड़ी जा रही है। जब हम दुनिया की तरफ देखते हैं तो हमें अनुभव होता है कि वास्तों में भारत वास्यों की उपलब्ति कितनी बड़ी है। हमारी जनसंख्या जादा तर देशों से कई गुना जादा है। हमारे देश में चिनोवतियां भी धिन्द प्रकार की हैं। लेकिन फिर भी हमारे देश में कोरोना उतनी तेजी से नहीं फैल पाया जीतना दुनिया के अन देशों में फैला। कोरोना से होने वाले मृत्य दर भी हमारे देश में काफी कम है। जो नुक्षान हुआ है उसका दुख हम सब को है। लेकिन जो कुछ भी हम बचा पाये हैं। वो निश्चित तोर पर देश की सामुहिक संकल्प शक्ति का ही प्रणाब है। इतने बड़े देश में हर एक देश वासिने खुद इस लड़ाई को लड़ने की ठानी है। ये पूरी मुहिम पीपल डिवन है। साथियों देश वासियों की संकल्प शक्ति के साथ एक और शक्ति इस लड़ाई में हमारी सबसे बड़ी ताकत है। वो हैं देश वास्यों की सेवा शक्ति है। वास्तों में इस महामारी के समय हम भारत वास्यों ने ये दिखा दिया है कि सेवा और त्याग का हमारा विचार केवल हमारा आदर्स नहीं है बलकि भारत की जीवन पद्धती है। और हमारी यहां तो कहा गया है सेवा परमो धर्मह, सेवा स्वयम में सूख है, सेवा में ही संतोष है, आपने देखा होगा कि दूसरों की सेवा में लगे व्यक्ति के जीवन में कोई डिप्रेशन या तनाव कभी नहीं दिता, उसके जीवन में, जीवन को लेकर उसके नजरिय में भरपुर आत्मविश्वास, शकारक वक्ता और जीवन दता प्रतिक्पन नजराती है, साथ्यों, हमारे डॉक्टर्स, नर्सिंग स्टाफ, सफाय कर्मी, पुलिस कर्मी, मिडिया के साथी, यह सब जो सेवा कर रहे हैं, उस की बात में भी मैंने उसे जिक्र किया है, सेवा में अपना सब कुछ समर्पित कर देने वाले लोगों के संख्या अंगिनत है, ऐसे ही एक सज्जन है तमिलनारू के सी मोहन, सी मोहन जी मदुरे में एक सलून चलाते हैं, अपनी महनत की कमाई से इन्हों ने अपनी बेटी की पढ़ाय के लिए पांच लाख रुपे बचाये थे, लेकिन इन्हों ने ये पूरी राफ्षी इस समय जरूरत मंदों गरीबों की सेवा के लिए खर्च कर दी, इसी तरह अगर तला में ठेला चलाकर जीवनियापन करने वाले गौतम दासी अपनी रोज मरा की कमाई की बच से हर रोज दाल चावल खरिक्तर जरूरत मंदों को खाना खिला रहे हैं, पंजाब के पठान कोट से भी एक ऐसा ही उधारन मुझे पता चला, यहां दिव्यांग भायराजु ने दूसरों की मदद से जोडी गई, चोटी सी पूंजी इसे, तीन हजार से अधिक मास्क बनव कर लोगों में भांटे हैं, भायराजु ने इस मुश्कित समय में करीब सो परिवारों के लिए खाने का राशन भी जुटाया, देश के सभी इलाकों से विमेंज शल्फ हल्फ गुरू के परिश्म की भी अंगिनत कहानियां इन दिनों हमारे सामने आ रही हैं, गावों में, छोटे कस्बों में, हमारी बेहने, बेटियां, हर दिन, अजारों के संख्या में मास्ट बना रही हैं, तमाम सामाजिक संस्पाय भी इस काम में इनका सयोग कर रही हैं, साज्यों, ऐसे कितने ही उदारान, हर दिन दिखाई और सुनाई पड़ रहे हैं, कितने ही लोग कई बार समय की कमी के चलते मैं बहुत से लोगों का, बहुत से संगठनों का, बहुत से संस्ताओं का नाम नहीं ले पाता हूँ. सेवा भाव से लोगों की मदद कर रहे ऐसे शफी लोगों की मैं प्रसंसा करता हूँ उनका आदर करता हूँ उनका तहे दिल से अभेननदन करता हूँ मेरे पैरे देशवासियों एक और बात जो मेरे मन को छूग गई है वो है संकट की इस घड़ी में इनोवेशन तमाम देशवासी गावों से लेकर शहरों तक हमारे छोटे व्यपारियों से लेकर स्टार्ट अप तक हमारी लैप्स कुरोना के खिलाब लड़ाई में नए-ने तरीके इजाग कर रहे हैं नएने इनोवेशन कर रहे हैं, जैसे नासिक के राजेंद्र आदव का उधार बहुत दिल्चस्प है, राजेंद्र जी नासिक में सतना गाउं के किसान है, अपने गाउं को कोरोना संक्रमन से बचाने के लिए उन्होंने अपने ट्रेक्टर से जोड़कर एक सेनिराइजेशन मशीन बना ली है, और ये इनोवेटिव मशीन भहुत प्रभावी तरिके से काम कर रही है, इसी तरह मैं सोचल मीडिया में कई तस्विरे देख रहा था, कई दुकानदारों ने दोगज की दूरी के लिए दुकान में बड़े पाइप्लाइन लगा लिए हैं, जिसमें एक चौर से वो उपर से सामान डालते हैं, और दूसरी चौर से ग्रहक अपना सामान ले लेते हैं, इस दोड़ान पढ़ाई के ख्षेतर में भी कई अलग-अलग इनोवेशन शिक्षकों और चात्रों ने मिलकर किये हैं, ऑनलाइन प्लासिस, वीडियो प्लासिस, उसको भी अल दुनिया भर की नजर है और हम सब की आशा भी किसी भी परिश्क्रिति को बदलने के लिए इच्छा सक्ति के साथ ही बहुत कुछ इनोवेशन पर भी निर्भर करता है हजारों सालों के मानवजात की आत्रा लगातार इनोवेशन से ही इतने आधुनेक दोर में पहुँची है इसलिए इस महामारी पर जीत पे लिए हमारी विशेश इनोवेशन भी बहुत बड़ा आधार है साथियों कोरोना के खिलाफ लड़ाय का इह रास्था लंबा है एक ऐसी आपदा जिसका पुरी दुनिया के पास कोई इलाजी नहीं है जिसका कोई पहले का अनुवव भी नहीं है तो ऐसे में नई नई चुनवतियां और उसके करण परिशानियां हम अनुवव भी कर रहे ह ये दुनिया के हर कोरोना प्रभावी देश में हो रहा है और इसलिए भारत भी इससे अच्छुता नहीं है हमारे देश में भी कोई वर्ग ऐसा नहीं है जो कठिनाई में नहों परिशानी में नहों और इस शंकट की सबसे बढ़ी चोट अगर किसी पर पड़ी है तो हमारे गरीब मद्दूर श्रमीक मर्ग पर पड़ी हैं। उनकी तकलीफ, उनका धर्थ, उनकी पीड़ा शब्दों में नहीं कही जा सकती। हम में से कौन ऐसा होगा जो उनकी और उनके परिवार के तकलीफों को अनुभव न कर रहा हूं। हम सब मिलकर इस तकलीफ को, इस पीड़ा को बातने का प्रयास कर रहे हैं। पूरा देश प्रयास कर रहा है। हमारे रेलिवे के साथ ही दिन रात लगे हुई है। केंद्र हो, राज्य हो, अस्थानिय स्वराज की समस्ताय हो, हर कोई दिन रात महनत कर रहे हैं। जिस प्रकार रेलिवे के कर्मचारी आज जुटे हुए हैं, वे भी एक प्रकार से अग्रिम पंक्ति में खड़े कॉरोना वारियस ही है। ये साब काम लगाताब चल रहा है और बहुत बड़ी मात्रा में चल रहा है। लेकिन साथियों जो द्रश्य आज हम देख रहे हैं, इससे देश को अतीत में जो कुछ हुआ, उसके अवलोकन और भविश के लिए सीखने का आउसर भी मिला है। आज हमारे स्रमिकों की पीडा में हम देश के पुर्वी हिस्षे की पीडा को देख सकते हैं। जिस पुर्वी हिस्षे में देश का ग्रोथ इंजिन बनने की क्षमता है, जिसके स्रमिकों के बहुबल में देश को नई उचाई पर ले जाने का सामर्त है, उस पुर्वी हिस्षे का विकास भहुत आवश्यक है। पुर्वी भारत के विकास से ही देश का संतुनित आर्थिक विकास संभव है। देश ने जब मुझे सेवा का अवसर दिया, तभी से हमने पुर्वी भारत के विकास को प्राफिक्त आदी है। मुझे संतोस हैं कि बीते वर्षों में इस दिशा में बहुत कुछ हुआ है। और अब प्रवाशी मदुरों को देखते हुए बहुत कुछ नए कदम उठाना भी आवश्यक हो गया है। और हम लगातार उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। जैसे कहीं स्थमीकों की स्किल मैपिंग का काम हो रहा है। कहीं स्टार्ट अप्स इस काम में जूटे हैं। कहीं माइगरेशन कमिशन बनाने की बात हो रही है। इसके अलावा केंद्र सरकार ने अभी जो फैसले दिये हैं। उससे भी गाउं में रोजगार, स्फरोजगार, लगुद्यों को से जुड़ी विशाल संभावना एक खुली हैं। इस फैसले इन स्थित्यों के समाधान के लिए हैं। आत्म निर्भर भारत के लिए हैं। अगर हमारे गाउं आत्म निर्भर होते, हमारे कस्बे, हमारे जीले, हमारे राज्य आत्म निर्भर होते, तो अनेक समस्याओं ने वो रूप नहीं लिया होता, जिस रूप में वो आज हमारे सामने खड़ी है, लेकिन अंधेरे से रोशनी की और बढ़ना मानुद स्वभाव है। तमाम चुनोतों के बीश मुझे खुशी है कि आत्म निर्भर भारत पर आज देश में जापक मन्थन शुरू हुआ है। लोगों ने अब इसे अपना अभियान बनाना शुरू किया है। इस मिशन का नेतरुत्व देश वासी अपने हाथ में ले रहे है। बहुत से लोगों ने तो ये भी बताया है कि उन्होंने जो जो सामान उनके इलाके में बनाए जाते हैं। उनके पूरी लिस्ट बना दी है। ये लोग अभि लोकल प्रोडस को ही खरीद रहे हैं। और वोकल फर लोकल को प्रमोट भी कर रहे हैं। मेकिन इंडिया को बढ़ावा मिले। इसके लिए सब कोई अपना अपना संकल्प जता रहा है। बिहार की हमारे एक साथी स्रिमान हिमान स्री ने मुझे नमो एप पर लिखा है कि वो एक ऐसा दिन देखना चाहते हैं जब भारत विदेश से आने वाले आयात को कम से कम कर दे। चाहे पैट्र, डिजल, इंधन का आयात हो, इलेक्टोनिक आइटम्स का आयात हो, यूरिया का आयात हो, या फिर खाद्य तेल का आयात हो। मैं उनकी भावनाओं को समत्ता हूँ, हमारे देश में कितनी ऐसी चीजे बहार से आती हैं, जिन पर हमारे इमानदार टेक्सपेर्स का पैसा खर्च होता है, जिनका विकल्प हम आशानी से भारत में तयार कर सकते हैं। असम के सुधित ने मुझे लिखा है कि वो महिलाओं के बनाये हुए लोकल बैंबू प्रोडक्स का व्यापार करते हैं। और उनकी तयक क्या है कि आने वाले दो वर्ष में वे अपने बैंबू प्रोडक्स को एक ग्लोबल ब्रैंड बनाएंगे। मुझे पुरा भरोसा है आत्म निर्भर भारत अभ्यान इस डसक में देश को नई उंचाई पर ले जाएगा। होती है। उस नेताओं ने मुझे से पूछा कि कोरोना के इस काल में ये योग और अधरुवेज कैसे मदद कर सकते हैं। साथ योग अंतराश्ची योग दिवस जल्द ही आने वाला है। योग जैसे जैसे लोगों के जीवन से जुड़ रहा है। लोगों में अपने स्वास को लेकर जागुर्पता भी लगाता बढ़ रही है। अभी कोरोना संकट के दोरान भी देखा जा रहा है कि होलीवूर्ट से हरिदवार तक घर में रहते हुए लोग योग पर भावध गंभीता से ध्यान दे रहे हैं। हर जगह लोगों ने योग और उसके साथ साथ हरुवेद के बारे में और ज्यादा जानना चाहा है। उसे अपनाना चाहा है। कितने ही लोग जिन्नों ने कभी योग नहीं किया। वे भी या तो ओनलाइन योग प्लास से जुड़ गए हैं। या फिर ऑनलाइन वीडियो के माद्यम से भी योग सीख रहे हैं। सही में योग, कम्यूनिटी, इम्यूनिटी और यूनिटी सब के लिए अच्छा है। साथियों, कोरोना संकर के इस समय में योग आज इसलिए भी ज़्याद आहम हैं। क्योंकि ये वाइरस हमारे रेस्पिरेट्री सिस्टिम को सबसे अधाईक तभावित करता है। योग में तो रेस्पिरेट्री सिस्टिम को मजबूत करने वाले कई तरह के प्राणायम हैं। जिनका असर हम लंबे समय से देखते आ रहे हैं। ये टाइम टेस्टेड टेक्निक्स हैं। जिसका अपना आलग महत्व है। कपाल भाती और अनुलोम बिलोम प्राणायम से अधिकतर लोग परिचित होंगे। लेकिन बस्त्रिका, शितली, ब्रहामरी जैसे कई प्राणायम के प्रकार है। जिसके अनेक लाब भी है, प्रशाब के जीवन में योग को बढ़ाने के लिए। आयुष मंत्राले ने भी इस बार एक अनोखा प्रयोग किया है। आयुष मंत्राले ने My Life, My Yoga नाम से अंतराष्टिय वीडियो ब्लॉग उसकी प्रतियोगीता शुरू की है। भारती नहीं, पूरी दुनिया के लोग इस प्रतियोगीता में हिस्सा ले सकते हैं। इसमें हिस्सा लेने के लिए आपको अपना तीम मिलिट का एक वीडियो बना करके अप्लोड करना होगा। इस वीडियो में आप जो योग या आशन करते हुए, वो करते हुए दिखाना है और योग से आपके जीवन में जो बढ़लावाया है, उसके बारे में भी बताना है। मेरा आपसे अनुरोध है, आप सभी इस प्रत्योगिता में अवश्य भाग लें और इस नए तरीके से आंतरराश्चिय योग दिवस में आप हिस्सेदार बनिये। साथियों हमारे देश में करोडों करोड गरीब दसकों से एक बहुत बड़ी चिंता में रहते आए हैं। अगर बिमार पढ़ गए तो क्या होगा। अपना इलाज कराएं या फिर परिवार के लिए रोटी की चिंता करें। इस तकलीब को समझते हुई है। इस चिंता को दूर करने के लिए ही करीब देड़ साल पहले आईश्मान भारत योजना सुरू की गई थी। कुछी दिन पहले आईश्मान भारत के लाभार्ष्यों की संख्या एक करोड के पार हो गई है। एक करोड से जादा मरीज मतलब देश के एक करोड से अधिक परिवारों की सेवा हुई है। एक करोड से जादा मरीज का मतलब क्या होता है मालूम है। एक करोड से ज्यादा मरीज मतलब नौर्वेज जैसा देश, सिंगापूर जैसा देश, उसकी जो टोटल जनसंचा है, उससे दो गुना लोगों को मुप्त में इलाज दिया गया है, अगर गरीबों को अस्पदाल में भरती होने के बाद, इलाज के लिए पैसे देने पड़त इनका मुप्त इलाज नहीं हुआ होता, तो उन्हें एक मुटा मुटा अंदाज है, करीब करीब 14,000 करोड रुपिय से भी जादा अपनी जेट से खर्च करने पड़ते हैं, आईश्मान भारती होजनाने गरीबों के पैसे खर्च होने से बचाए हैं, मैं आईश्मान भारत के सभी लाभारत्यों के साथ साथ मरीजों का उपचार करने वाले सभी डॉक्टरों, नर्सेश और मेडिकल स्टाप को भी बधाई देता हो, आईश्मान भारती होजना के साथ एक बहुत बड़ी विशेशता, पॉर्टेबिलिटी की सुविधा भी है, पॉर्टेबिलिटी उसे करनातका में भी वही शुविधा मिलेगी जो उसे अपने राज्जी में मिलती है। इसी तरह मास का कोई गरीब चाहे, तो इस इलाज की वही शुविधा अमिनाडु में मिलती है। इस योजना के कारण, इसे ख्षेतर में जहां स्वास्त की ववस्ता कमजोर है, करोड लाभार्थियों में से 80 प्रतिशत लाभार्थी देश के ग्रामीन इलाफों के हैं। इन में भी करीब करीब 50 प्रतिशत लाभार्थी हमारी माताएं, बहनें और बेकियां है। इन लाभार्थियों में ज्यादातर लोग ऐशी बिमारियों से पिडिक थे, जिनका इलाज सामान्य दबाओं से संभव नहीं था। इन में से 70 प्रतिशत लोगों की सरजरी की गई हैं। आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितली बड़ी तकलिफों से इन लोगों को मुक्ति मिल हैं। मनिपूर के चुरा चांदपूर में 6 साल के बच्चे केलेन सांग उसको भी इसी तरह अविश्मान योजना से नया जीवन मिला है। केलेन सांग को इतनी छोटी उम्र में ब्रेन की गंभीड बिमारी हो गई। इस बच्चे के पिता दिहारी मद्दूर है और मां बु हो गया है। पूरी चेरी की अमुर्था वल्ली जी का भी है। उनके लिये भी अविश्मान भारत योजना संकट मौचक बन कर आई है। सरजरी की सलहादी थी लेकिन दिहाडी मद्दूरी करने वाले जीवा के लिए अपने खर से इतना बड़ा अपरिशन करवाना संभवी नहीं था लेकिन अमुर्था वली ने अपने बेटे का अविश्मान भारत योजना में रेजिस्टेशन करवाया और नव दिनों बाद बेटे जीवा के हाट के सरजरी भी हो गई साथ्यो मैंने आपको सिर्फ तिन चार गटनाओं का जिक्र किया अविश्मान भारत से तो ऐसे एक करोड से अभी कहानिया जुड़ी हुई है ये कहानिया जीते जागते इंसानों की है दूख तकलीप से मुक्त हुए हमारे अपने परिवार जनों की है आप से मेरा आग्रह है कभी समय मिले तो ऐसे विक्ति से जरूर बात करिये जा जिसने आउश्मान भारत योजना के तहट अपना इलाज कराया हो आप देखेंगे कि जब एक गरीब बिमारी से बहार आता है तो उसमें गरीबी से लड़ने की भी थाकत नजर आने लगी है और मैं हमारे देश के इमानदार टैक्सपेर से कहना चाहता हूँ आईश्मान भारत योजना के तहट जिन गरीबों का मुक्तिलाज हुआ है उनके जीवन में जो सुक आया है संतोष मिला है उस पुन्य के असली हकदार आप भी है हमारा इमानदार टैक्सपेर भी इस पुन्य का हकदार है मेरे फैरे देश्वासियों एक तरफ हम महामारी से लड़ रहे हैं तो दूसरी तरफ हमें हाल में पुर्वी भारत के कुछ हिस्सों में प्रकुतिक आपदा का भी सामना करना पड़ा है पिछली कुछ हपतों के दोरान हमने पस्षिम मंगार और उरिशा में सूपर साइक्रोन अमफान का कहर देखा तुभान से अनेकों घर तबाह हो गए किसानों को भी भारी नुक्सान हुआ हालात का जाय जालेने के लिए मैं पिछले हपते और उरिशा और पस्षिम मंगार गया था पस्षिम मंगार और उरिशा के लोगों ने जिस हिम्मत और बातुरी के साथ हालात का सामना किया है प्रसोंसनी है संकर्टिस गरी में देश भी हर तरज से वहां के लोगों के साथ खड़ा है साथियों एक तरफ जहां पुर्वी भारत तुफान से आई आपना का सामना कर रहा है वहीं दूसरी तरफ देश के कई हिस्षे तिड्डियों या लोकस के हमले से प्रभाइफ हुए है इन हमलों ने फिर हमें याद दिलाया है कि छोटा सा जीव कितना नुकसान करता है तिड्डी डल का हमला कई दिनों तक चलता है बहुत बड़े शेत्र पर इसका प्रभाव पड़ता है भारत सरकार हो, राज्य सरकार हो, कृशी विभाग हो, प्रसासन भी इस शंकट के नुकसान से बजने के लिए किसानों के मदद करने के लिए आधुनिक संसाधनों का भी उप्योग कर रहा है नए-नए आविशकार के तरब भी ध्यान दे रहा है और मुझे विश्वास है कि हम सब मिल करके हमारे कृशिक छेत्र पर यह संकट आया है उससे भी लुहा लेंगे, बहुत कुछ बचा लेंगे मेरे प्यारे देश्वासियों, कुछ दिन बाद ही पाँच जून को पुरी दुनिया विश्व परियावरन दिवस मनाएगी बिश्व परियावरन दिवस पर इस साल की थीम है बायो डाइवर्सिटी याने जैव विविद्धा वरतमान परिश्चितियों में यह थीम विशेश रुप से महत्मून है लोगडाउन के दोरान पिछले कुछ हथो में जीवन के रप्तान थोड़ी धीमी जरूर हुई है लिगर इस से हमें अपने आसपास प्रकूती की समरुद्ध विविद्धा को जैव विविद्धा को करीब से देखने का आउसर भी मिला है आज कितने ही असे पक्षी जो प्रदूशन और सोर सरावे में ओजल हो गए थे सालों बाद उनकी आवाज को लोग अपने घरों में सुन रहे हैं अनेक जगहों से जानवरों के उनमुक्त विचरण की खबरे भी आ गई है मेरी तरह आपने भी सोशल मीडिया में जरूर इन बातों को देखा होगा पढ़ा होगा बहुत लोग कह रहे हैं लिख रहे हैं तस्वीरे साजा कर रहे हैं कि वो अपने घर से दूर दूर पहाड़ियां देख पा रहे हैं दूर दूर जलती हुई रोशनी देख रहे हैं, इन तस्विरों को देखकर कई लोगों के मन में ये संकल्प उठा होगा, क्या हम उन द्रश्यों को ऐसे ही बना रहा सकते हैं, इन तस्विरों ने लोगों को प्रकुरुती के लिए कुछ करने की प्रेणा भी दिया है, नदिय के साथ ताल में बिठा कर जीवन जीने की प्रेणा ले सकते हैं मेरे प्यारे देश्वासियों हम बार बार सुनते हैं जल है तो जीवन है जल है तो कल है लेकिन जल के साथ हमारी जिम्मेवारी भी है वर्षा का पानी बारिश का पानी यह हमें बचाना है एक एक बूंध को बचाना है गाउं गाउं वर्षा के पानी को हम कैसे बचाएं परंपरा करें बहुत सरल उपाए हैं उस सरल उपाए से भी हम पानी को रोक सकते हैं पांच दिन शाट दिन पर अगर पानी रुका रहेगा तो धर्ति मा के पास बुजाएगा पानी फिर जमिन में जाएगा वही जल जीवन की शक्ति बन जाएगा और इसलिए इस वर्षा रूतु में हम सब का प्रयास रहना चाहिए कि हम पानी को बचाएं पानी को समरक्षन करें मेरे प्यारे देशवासियों स्वच्छ परियावरन सीध है हमारे जीवन हमारे बच्चों के भविश्च का विशा है इसलिए हमें व्यक्तिकर स्पर पर भी इसकी चिंटा करनी होगी मेरा आप से अनुरोध है कि इस परियावरन दिवस पर कुछ पेड़ अवश्च लगाएं और प्रकूति की सेवा के लिए कुछ ऐसा संकल्प अवश्च लें जिससे प्रकूति के साथ आपका हर दिंद का रिष्टा बना रहे है हाँ गर्मी बढ़ रही है इसलिए पक्षियों के लिए पानी का इंतिजाम करना मद भूलिएगा साथियों हम सब को ये भी ध्यान रखना होगा कि इतनी कठीन तप्रिशा के बाद इतनी कठीनाईयों के बाद देश ने जिस तरह हालत सा भाला है उसे बिगडने नहीं देना है हमें इस लड़ाई को कमजोर नहीं